Welcome back class ninth. आज हम पढ़ेंगे equations of line parallel to X axis and Y axis. ये हमारा लास्ट टॉपिक है, तो इसको पढ़ते हैं हम। अलग एक चैप्टर है इसको समझने के लिए कार्टेशियन प्लेन करके हमारे पास एक चैप्टर रहेगा, हम डिटेल में पढ़ेंगे। अब हम थोड़ा बहुत समझते हैं क्या होती है कार्टेशियन प्लेन, ठीक है। तो equation of line parallel to X axis and Y axis की बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे X-axis क्या होती है, Y-axis क्या होती है, इसको समझते हैं हम, ठीक है। तो कुछ नहीं सर, आप एक लाइन ड्रॉ करें, ये ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है इसको हम कहते हैं X-axis, और जो वर्टिकल लाइन है इसको हम कहते हैं Y-axis. यहाँ तक सबको समझ आया? यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं रहा होगा, ठीक है। तो ये हुआ वर्टिकल हुआ, this is Y axis, horizontal क्या है, X-axis है, ठीक है, ओके। अब ध्यान से देखिए, हमारे पास यहाँ पे एक्स कॉमा वाई, ये जो टपल है एक्स कॉमा वाई, इसको हम कहते हैं कोऑर्डिनेट पॉइंट। अब ये होता क्या है कोऑर्डिनेट पॉइंट? सपोज ध्यान से देखिए, मेरे को यहाँ से मैं इधर जाता हूँ, ठीक है, टू किलोमीटर या टू मीटर मैं इधर को गया, ठीक है, तो मैं X-axis के ऊपर हूँ ना, ठीक है, तो ये एक्स कोऑर्डिनेट की बात हो रही है। तो यहाँ तक तो मैं टू गया सर, उसके ऊपर मैं वन गया, वन गया, चूंकि ऊपर गया ऐसे गया हूँ तो ये वाई कोऑर्डिनेट आया। इसको मैं लिखूंगा कैसे, इस पॉइंट को लिखूंगा कैसे, इस पॉइंट को लिखूंगा मैं टू कॉमा वन। टू क्या है सर, टू है X-axis के ऊपर जो पॉइंट है वो, और वन जो है Y-axis. यानी एज आप इस इधर कितने गए, दो किलोमीटर, और ऊपर कितने गए आप, वन किलोमीटर। क्लियर है। और सपोज मैं यहां से आप नीचे चला जाता, टू कॉमा यहाँ पे वन, नीचे वन आता, चूंकि आप नीचे अपोजिट डायरेक्शन में आ रहा तो ये एक्स, X-axis तो टू है, एक्स कोऑर्डिनेट तो टू है, लेकिन वाई कोऑर्डिनेट क्या आया, नेगेटिव वन आया। इतना समझ आया। तो वो एक्स कॉमा वाई है, कॉमा के जो पहले पॉइंट है वो एक्स कोऑर्डिनेट है, बाद में जो पॉइंट आया वो क्या है, वाई कोऑर्डिनेट। यहाँ तक क्लियर है, ग्रेट। तो इस प्लेन को हम कहते हैं, ये जो है कार्टेशियन प्लेन है। हमने क्या किया, आपके पास जो प्लेन पेपर है उसको मैंने चार हिस्सों में बांट दिया। जब ये दो लाइन ड्रॉ करते हो आप, एक दो तीन चार हिस्से आ गए, ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब ध्यान से देखिए, जब आप ये लाइन ड्रॉ कर रहा होता है, ठीक है, तो देखिए ध्यान से, सपोज मैं थ्री को कंसिडर करूं, थ्री को मैं कोऑर्डिनेट पॉइंट्स की शक्ल में लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ, यानी इस शक्ल में लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ, हाँ। क्यों, देखिए ध्यान से, मैं इस थ्री को ऐसे लिख सकता हूँ, एक्स तो थ्री है, लेकिन यहाँ पे वाई क्या है, वाई कुछ नहीं है ना, वाई कुछ नहीं है मतलब वाई जीरो है। तो मैंने थ्री को लिखा थ्री कॉमा जीरो, तो कोऑर्डिनेट पॉइंट की शक्ल में लिख दिया, ठीक है। इसी तरह फोर को मैं क्या लिख सकता हूँ, फोर कॉमा जीरो, फाइव को मैं फाइव कॉमा जीरो, समझ आया। तो इस लाइन के ऊपर जितने भी पॉइंट होते हैं वो एक्स कॉमा जीरो के फॉर्म में होती हैं, एक्स यहां से आएगा। इसी तरह इस पॉइंट के ऊपर जितने भी पॉइंट होते हैं उसकी फॉर्म में होती हैं zero comma y, y comma zero नहीं, जीरो कॉमा वाई। क्यों? क्योंकि कॉमा के जो पहले आ रहा वो X-axis से आएगा। क्योंकि सर सपोज आपने यहां से थ्री को कंसिडर किया, थ्री, थ्री क्या है, Y-axis के ऊपर है ना, तो X-axis यहाँ पे तो जीरो है, एक्स कोऑर्डिनेट, वाई क्या है, थ्री है, तो ये क्या हुआ जीरो कॉमा थ्री। तो इसके ऊपर जितने भी पॉइंट आते हैं वो जीरो कॉमा वाई के फॉर्म में होती है। यहां तक समझ आया?
ठीक है, अब ध्यान से देखिए, ध्यान से देखना, सिंस ध्यान से देखो, ये जो लाइन और ये जो लाइन क्या है, ये ये क्या है, X-axis क्या है, एक लाइन है, Y-axis भी क्या है, एक लाइन है। अब हमने कहा था equation, linear equation in two variable एक लाइन को रिप्रेजेंट करता है, और जब भी हमारे पास एक लाइन होती है वो linear equation in two variable को रिप्रेजेंट करता है। समझ आया? चूंकि ये एक लाइन है, ये एक linear equation in two variable को रिप्रेजेंट करेगा। अब वो इक्वेशन क्या रहेगा, ध्यान से देखना, समझ आया क्वेश्चन? तो क्या होगा देखो, since x axis is also a line, तो इसका इक्वेशन क्या रहेगा, समझ आया? तो इक्वेशन क्या रहेगा, y is equal to zero. जिस लाइन की बात हो रही है, जिस एक्सेस की बात हो रही है, उसके बारे में आपको पता करना है। तो जिस एक्सेस की भी बात हो रही है तो अपोजिट वाले को जीरो कर दो। सर क्यों क्यों जीरो? क्योंकि देखो थ्री को लिया, यहाँ पे क्या है, y क्या है, जीरो है। अगर आप टू को लेते हो, टू कॉमा जीरो, y क्या है, जीरो है। नेगेटिव वन को लेते हो, नेगेटिव कॉमा जीरो, तो y क्या है, अगेन जीरो है। तो y इक्वल टू जीरो जो है X-axis को रिप्रेजेंट करता है। इसको ऐसे समझते हैं, ध्यान से देखना, y equal to zero x axis को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। देखो अब चूंकि हमें linear equation in two variable के फॉर्म में लिखनी है तो ये वन वेरिएबल है, इसको मैंने कन्वर्ट किया ऐसे, y इक्वल टू जीरो, यहाँ पे x है नहीं ना, तो x चूंकि नहीं है तो x का कोएफिशिएंट में जीरो कर दूं, zero x plus y equal to zero. अब ये क्या हुआ, linear equation in two variable बना। यहाँ पे क्या है, दो वेरिएबल है। अब हम जानते हैं इसका क्या होता है, इनफाइनाइटली मेनी सोल्यूशन रहता है। अब देखो y इक्वल टू जीरो है, ठीक है, x का कोएफिशिएंट जीरो है। अब x को आप कुछ भी रखो ये तो हमेशा जीरो रहेगा। X को अगर आप वन रखते हो one comma zero zero, x को टू रखते हो टू कॉमा जीरो जीरो, तो x को आप वेरी कर सकते हैं, समझ आया? X को आप चेंज कर सकते हो। सपोज मैंने रखा x को टू, ठीक है, तो y तो ऑलरेडी जीरो है, इक्वेशन में y इक्वल टू जीरो है। X को रखा मान लो जीरो, y जीरो है। X को रखा नेगेटिव, x को रखा मान लो नेगेटिव आपने वन, तो y तो जीरो है। ये जितने भी पॉइंट्स आया ये क्या है, ये क्या है, x कोऑर्डिनेट टू है, y कोऑर्डिनेट जीरो है। तो ये सारे ऐसे पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रहा है कि नहीं कर रहा? Negative one comma zero, two comma zero, two comma zero, three comma zero. तो जितने भी यहाँ से इस इक्वेशन का जो सोल्यूशन आता है वो इस लाइन के ऊपर जितने भी पॉइंट है वो सारे के सारा आ रहा। तो ये जो लाइन है या ये इक्वेशन है वो X-axis को रिप्रेजेंट करता है। समझ आया? ठीक है, तो ध्यान से शांत होके सोचेगा तो एकदम समझ में आ जाएंगे। इसी तरह सर Y-axis का इक्वेशन क्या रहेगा, चूंकि Y-axis की बात हो रही है तो x इक्वल टू जीरो रहेगा। ठीक है, इसको मैं लिखूंगा कैसे, इसको मैं लिखूंगा चूंकि x जीरो है तो x प्लस, चूंकि y नहीं है ना, ठीक है, अब यहाँ पे आप y कुछ भी वेरी कर दो, y को वेरी करना है इस बार क्योंकि Y-axis की बात हो रही है। Y को वन रखो, टू रखो, थ्री रखो, नेगेटिव वन रखो, आपके पास इंटायर Y-axis आएगा। कम समझ आया? ठीक है, अब now consider x is equal to two. अब मैं x इक्वल टू टू को कंसिडर करता हूँ। ठीक है, x is equal to two ये क्या है? अब मैं देखिए ध्यान से, ये क्या है sir? This is linear equation in one variable. इसको मैं कन्वर्ट करता हूँ linear equation in two variable में। जब भी मेरे को linear equation in one variable को कन्वर्ट करना है linear equation in two variable में, तो जो भी वेरिएबल नहीं है उसके कोएफिशिएंट को जीरो कर दो। ठीक है, तो क्या किया, x plus zero y equal to two. अब यहाँ पे x इक्वल टू टू है, y को कोएफिशिएंट जीरो है, y चेंज करो, y को कुछ भी कर दो, हमेशा ये पॉइंट तो जीरो रहेगा, क्योंकि y वन रखो one comma zero zero, two रखो टू कॉमा जीरो जीरो, कुछ भी रखो, y को वेरी करो, ये हमेशा जीरो रहेगा। और x फिक्स है, x टू है। अब मैं क्या करता हूं, ध्यान से देखना, चूंकि ये linear equation in two variable है, इसका सोल्यूशन कितना रहता है, इनफाइनाइट। और linear equation in one variable का unique solution, one solution, it has only one solution. Number line पे दिखाएंगे तो यहाँ पे सर सोल्यूशन, लेकिन इस इक्वेशन का सोल्यूशन क्या होगा, इनफाइनाइटली में नहीं होगा, क्योंकि linear equation in two variable है। कैसे होगा सोल्यूशन वो देखते हैं, ध्यान से देखना। इस बॉक्स को देखिए, x कॉमा वाई, जब भी linear equation in two variable हमें सोल्यूशन निकालना हो तो ये बॉक्स बनाते हैं, x comma two, x fix है ना, यहाँ पे x टू है हमेशा, x हमेशा टू है, x इक्वल टू टू है ना, टू फिक्स है, x को आप चेंज नहीं कर सकता, x को मैंने फिक्स कर दिया two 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 two. Y को आप चेंज कर सकते हैं क्योंकि y का y का जो कोएफिशिएंट जीरो है, तो कुछ भी रखो ये तो हमेशा जीरो होना है, y को जीरो रखो, वन रखो, टू रखो, नेगेटिव वन रखो, कुछ भी रखो। अब मैं इसको रिप्रेजेंट करने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे। ठीक है, ये आपके पास X-axis है, ये Y-axis है, x इक्वल टू टू यहाँ पे है। पहला पॉइंट आया two comma zero, x two है वाई जीरो है, ये पॉइंट आया। दूसरा पॉइंट आया two comma one, x two है वाई वन है, ये पॉइंट आया। तो जैसे आपने लाइन ड्रॉ किया, ये जो लाइन आया it represent x is equal to two. ठीक है, तो ये एक लाइन आया। आप देखो खुसूसियात क्या है, ये जो लाइन है किसके पैरेलल है सर, ये पैरेलल है Y-axis के, तो equation is parallel to Y-axis, उसी के बारे में बात हो रही थी। ठीक है, तो equation parallel to Y-axis के लिए क्या होगा, x इज इक्वल टू कुछ ना कुछ रहेगा, x इज इक्वल टू कुछ कांस्टेंट, कुछ नंबर रहेगा, कुछ कांस्टेंट कुछ नंबर रहेगा। समझ आया यहाँ तक? सिमिलरली <clears throat> सपोज यहाँ पे y is equal to two है, अब ध्यान से देखना, यहाँ पे y इक्वल टू टू है, ये भी लीनियर इक्वेशन वन वेरिएबल है, इसको मैं कन्वर्ट करूं तो कन्वर्ट जैसे ही क्या आपने जो वेरिएबल गायब है उसका कोएफिशिएंट जीरो कर दो, तो zero x plus y equal to two. अब y फिक्स है, y हमेशा टू रहेगा सर, x को आप चेंज कर सकते हो जीरो वन नेगेटिव वन कुछ भी। इसको आप जैसे यहाँ पे कार्टेशियन प्लेन में ड्रॉ करेंगे तो y is equal to fix है, y हमेशा टू रहेगा। ठीक है, x को चेंज करें, अगर x रखते हो जीरो y टू आएगा, x जीरो तो y टू ये पॉइंट आया, x वन तो y two, x one y two ये पॉइंट आया, x नेगेटिव वन तो y two, x negative one तो y टू।
यानी ये पॉइंट हमेशा फिक्स रहेगा। जब आप इसको ज्वाइन करेंगे, लाइन ड्रॉ करेंगे, तो ये जो लाइन आया किसके पैरेलल है? X-axis के पैरेलल है। तो जब भी आप equation parallel to X-axis की बात करते हो तो y is equal to कुछ कांस्टेंट आएगा, लेकिन जब भी आप equation parallel to X-axis करते हो तो क्या होगा? Y is equal to ये आएगा। Equation parallel to Y-axis करेंगे तो x is equal to कुछ कांस्टेंट आएगा। समझ आया? I hope यहां तक आपको समझ में आया होगा। बहुत अच्छा टॉपिक है, आप इसको ध्यान से पढ़ें और लास्ट एक्सरसाइज जो है आपका होमवर्क है उसको आप आराम से करें। Thank you, thanks a lot.